Hello my dear students, welcome to Magnet Brains. My name is Shilpi Tiwari और आज करेंगे General Knowledge का न्यू टॉपिक जिसका नाम है highest, largest and longest in India. क्या मतलब है highest, largest, longest? So children, हम बातें करेंगे इंडिया के रिवर्स के बारे में, हम बातें करेंगे इंडिया के डैम के बारे में, इंडिया के फॉल्स के बारे में जो कि सबसे ऊंचे, बड़े और लंबे हैं। ओके चिल्ड्रन, आपको पता होगा कि वर्ल्ड में there are largest river, longest dam, ये सब आपने पढ़ा होगा। लेकिन आज के इस टॉपिक में we are covering those things children which is highest, largest and longest in our own country India itself. क्योंकि रिवर्स तो बहुत सारी हैं, Ganga river, Yamuna river, right, लेकिन सबसे बड़ी नदी कौन सी है? So the Ganga river is the biggest river in our own country India. इसी तरह से चिल्ड्रन और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि हमारे देश में बाकी चीज़ों से या तो बहुत बड़ी होती हैं या तो बहुत ऊंची होती हैं, राइट। तो आज हम एक एक करके वही सारी चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे और अपना General Knowledge बढ़ाएंगे। Okay, so let's start and do the topic highest, largest and longest in India. Okay, So the first thing is children, what you can see? Beach, है ना। बीच क्या होती है? जहाँ पे जाते हैं, थोड़े से पानी तक जाते हैं, वहाँ के लहरों के मज़े लेते हैं, राइट, और गोले खाते हैं, पानी पूरी खाते हैं और मज़े करते हैं। सो बीचेस तो बहुत है हमारे देश में। जुहू बीच है, गोवा ही चले जाओ तो पूरी बीचेस ही बीचेस आपको मिल जाएंगे, अक्सा बीच मिल जाएंगे। लेकिन चिल्ड्रन, इन बीचेस में भी सबसे बड़ा बीच कौन सा है देश में? So children, that is Marina Beach. Okay, Marina Beach जो है children, it is the longest beach of India, located in Chennai. Okay, Chennai कहाँ पर है आपके? चेन्नई आपका जो साउथ में है चिल्ड्रन, जिसका वहाँ पर जो marina beach है that is the longest beach. Okay, वो सबसे लंबी बीच है children, and it is on Bay of Bengal. जो वाटर बॉडी है वो है children Bay of Bengal. So Chennai जो है चिल्ड्रन तमिलनाडु में, वहाँ का जो बीच है जिसका नाम है Marina beach, that is the longest beach. जो आज के बाद please do not get confused के बीचेस तो हम जाते हैं, लेकिन कोई अगर आपसे पूछ ले कि भाई तुम्हें बीचेस का इतना शौक है तो बताओ लॉन्गेस्ट बीच कौन सा है अपने देश का, so you need to answer Marina Beach in Chennai. Okay children, तो इस तरह से आपको gk क्या करना है, अपना स्ट्रॉन्ग करना है, क्योंकि ये सब क्या है आपका General Knowledge है। आपको पता होना चाहिए कि आपके देश में लंबा क्या है, ऊंचा क्या है, बड़ा क्या है, isn't it? So Marina beach हो गया। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है Hirakud Dam is in Odisha and is the longest dam. So children, after beach, now the turn is of dam. Dam माने क्या होता है? बांध होता है। जब चिल्ड्रन बहुत बड़ी वाटर बॉडी होती है और उससे क्या हो सकता है, उससे ये हो सकता है कि वो शहर में भी जा सकती है और बाढ़ ला सकती है, गांव को पूरी तरह से तबाह कर सकती है। तो क्या किया जाता है? डैम्स कंस्ट्रक्ट किया जाता है। डैम्स का सबसे बड़ा फ़ायदा क्या होता है चिल्ड्रन के जो डैम्स में जो वाटर आप स्टोर करके रखते हो, इसकी मदद से चिल्ड्रन हम इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं, हम हाइड्रो पावर बनाते हैं, और इसलिए डैम्स की बहुत सारे क्या है, बेनिफिट्स हैं। ऑल राइट, डैम्स के बहुत सारे नेगेटिव पॉइंट्स भी होते हैं चिल्ड्रन, लेकिन आज हम सिर्फ ये बात करने वाले हैं कि डैम में सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट डैम कौन सा है, क्योंकि हमारे देश में बहुत सारे डैम्स हैं। भाखड़ा नांगल डैम है, ओके, सरदार वल्लभ भाई पटेल डैम है, ये सब बहुत सारे हमारे पास में डैम्स हैं। लेकिन चिल्ड्रन सबसे लॉन्गेस्ट डैम कौन सा है? The longest dam is known as children Hirakud dam, जो कि कौन सी नदी में है? महानदी रिवर में है। ओके, महानदी रिवर को ही चिल्ड्रन रोकने के लिए, कंट्रोल करने के लिए डैम का कंस्ट्रक्ट किया गया था, जिसका नाम है Hirakud dam children, and it is in Odisha. Okay, so you need to remember this कि marina beach आपका सबसे क्या हो गई, लॉन्गेस्ट बीच हो गई, और hirakud dam जो हो गया वो क्या है, सबसे लॉन्गेस्ट डैम है, which is in Odisha. All right, next, next है children, Kunchikal falls is the highest waterfall in Karnataka. अब चिल्ड्रन हम बात करेंगे वाटरफॉल्स के बारे में। वाटरफॉल्स आपने देखा होगा, कभी कभी पिकनिक स्पॉट्स जाओ तो छोटे छोटे वाटरफॉल्स आपको दिख जाते हैं, लेकिन आपको पता है सबसे बड़ा वाटरफॉल्स कौन सा है? सबसे बड़ा जो वाटरफॉल है हमारे देश में, जो कि सबसे ऊंचा है, it is in Karnataka children, and the name of the waterfall is Kunchikal waterfalls. You can see this waterfall, this the name is Kunchikal and you know that it is the second largest waterfall in Asia. तो ये पूरे एशिया में ही दूसरे नंबर पे है चिल्ड्रन, और अपने देश में क्या है, सबसे पहला है, which is highest waterfall in Karnataka. Alright, तो आपको याद रखना अगर आपसे कोई पूछे कि भाई वाटरफॉल सबसे ऊंचा कौन सा है, so the name is Kunchikal waterfalls in Hyderabad, Karnataka. Okay, now moving to the next. Next है children, Wular lake is the largest lake of fresh water in Kashmir. Lake माने तालाब, लेकिन तालाब कोई छोटे मोटे तालाब की यहाँ बात नहीं हो रही है, बड़े तालाबों की बात हो रही है। और सबसे बड़ा जो फ्रेश वाटर लेक है children, that is in Jammu Kashmir, and the name of this beautiful fresh water lake is Wular lake children, which is on river Jhelum. क्योंकि झेलम नदी कहाँ बहती है? जम्मू कश्मीर बहती है, और वहीं पे चिल्ड्रन आपको फ्रेश वाटर लेक मिलेगा जिसका नाम है Wular lake. Okay, so you need to remember Wular lake जो है वो जम्मू कश्मीर में है and it is the largest fresh water lake. People go and visit this lake because this lake is really really very beautiful. Okay, याद रखना है सारे General Knowledge को, कोई भी पूछ सकता है कौन सा बीच लंबा है, कौन सा Highest आपका वाटरफॉल है और कौन सा सबसे बड़ा फ्रेश वाटर लेक है आपके देश में। Then you should know that Wular Lake is the largest lake in our country India. In fact South Asia में ही चिल्ड्रन ये सबसे बड़ा लेक है और इंडिया में तो ये सबसे बड़ा है ही। Okay, next, Siachen Glacier is the highest battlefield. So children, when we talk about the battlefield, जहाँ पे लड़ाइयाँ, युद्ध होता है, उसमें जो सबसे ऊंचा है चिल्ड्रन वो है सियाचिन ग्लेशियर। और आप चिल्ड्रन पिक्चर से ही ये गेस कर सकते हैं कि यहाँ पे कितना लोएस्ट टेम्परेचर होता होगा, बट स्टिल चिल्ड्रन हमारे जो सोल्जर्स होते हैं वो यहाँ पे खड़े रहते हैं 24 आवर्स और अपने देश की सुरक्षा करते हैं। So Siachen Glacier is the highest battlefield. So जो बैटल्स होते हैं चिल्ड्रन उसमें सबसे ऊंचा जो बैटलफील्ड है हमारे देश का उसका नाम है Siachen Glacier. Next, Buland Darwaza is the highest gateway in Uttar Pradesh. So children, you can see the picture. This is Buland Darwaza. It is in Fatehpur Sikri, Uttar Pradesh. Okay, and it is built by children Emperor Akbar. Okay, Akbar जो थे मुगल एम्परर के थे और उन्होंने ही इस बुलंद दरवाजा को कंस्ट्रक्ट कराया था। और ये सबसे ऊंचा गेटवे, सबसे ऊंचा आप देख सकते हो क्या है, गेटवे है, और ये है फतेहपुर सीकरी उत्तर प्रदेश में। So there were emperors children जो बहुत बड़े बड़े उन्होंने अपने दरवाजे बनाए थे, गेटवेज बनाए थे, लेकिन सबसे जो ऊंचा, जो सबसे जो ऊंचा हाइट में है वो है Buland Darwaza, which is in Fatehpur Sikri Uttar Pradesh, made by Akbar. Okay, next, Kanchenjunga is the highest mountain peak of India. तो चिल्ड्रन माउंट एवरेस्ट आपको सबको पता ही है, लेकिन सबसे Highest पीक कौन सा है उसमें? So that is K2 children, Kanchenjunga. You can see it is the highest peak. Okay, सबसे ऊंचा है, सबसे ऊपर। सो उसका नाम क्या है? Kanchenjunga, the highest peak of India. So now you have understood कि कौन सा Largest है, कौन सा लॉन्गेस्ट है, कौन सा बिगेस्ट है। क्योंकि अगर आप खुद ही सोचो कि अगर हमें अपना खुद का एड्रेस ना मालूम तो लोग हमारा मजाक नहीं उड़ाएंगे। और इसलिए जब अगर हमें देश के बारे में नहीं मालूम, हमें अपने देश के बारे में नहीं हो ज्ञान, तो क्या करेंगे पूरी दुनिया का विज्ञान, राइट? और इसलिए चिल्ड्रन हमें अपनी कंट्री इंडिया के बारे में ही सारी चीज़ों का क्या होना चाहिए, General Knowledge होना चाहिए। नेक्स्ट है Tehri Dam is the highest dam in Uttarakhand.
अब अगर डैम्स के बारे में बातें कर रहे हैं, हमने hirakud dam किया था, ओके, वो कैसा डैम था? वो लॉन्गेस्ट डैम था, ठीक है, लंबाई में। लेकिन चिल्ड्रन अगर ऊंचाई में बात करें कि सबसे ऊंचा डैम कौन सा है, so that is children Tehri dam, जो रिवर भगीरथी में बना है, which is in Uttarakhand, Uttaranchal. Okay, so you can see children, ये जो डैम है दिस इज tehri dam, और ये बहुत ऊंचा है, Highest है, और इसलिए इसे बना देते हैं इंडिया का Highest डैम, जिसका नाम आपको नहीं भूलना है, tehri dam, which is in Uttarakhand. All right, okay, तो ये थी अपने इंडिया के बारे में knowledge, longest, largest, biggest children, जिसमें हमने बहुत सारी चीज़ों का आज ज्ञान बटोरा है। बीचेस के बारे में जाना, डैम्स के बारे में जाना, पीक्स के बारे में जाना, बैटलफील्ड के बारे में जाना और एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। लेकिन सिर्फ जानना ही काफ़ी नहीं है, आपको अच्छे से याद रखना है इन्हें। और कभी अगर लाइफ में मौका मिले बच्चों तो please go and visit these, isn't it? Okay, अब एक इन्फॉर्मेशन कि अगर आपको Magnet Brains के वीडियोज़ देखने होते हैं, जाना है गूगल क्रोम पर, लिखना है W W W dot magnet brains dot com. उसके बाद ये साइट खुलेगी जिस पे लिखा रहेगा India's number one hundred percent free online education platform. नीचे दिए रहेंगे क्लासेस। फॉर एग्जाम्पल आप जो भी क्लास में हो, मान लीजिए आप क्लास 2 में हो, क्लिक क्लास 2, आपके टीचर्स विद देयर सब्जेक्ट्स आपको दिखेंगे। फॉर एग्जाम्पल आपको gk पढ़ना है, क्लिक gk वॉच नाउ, आपके gk के सारे चैप्टर रिलेटेड वीडियोस आपको दिखेंगे। अब आपको अगर पर्टिकुलर वीडियो देखना है, play the video and the video will start. Okay, तो ये था आपका topic longest, largest, biggest in India. Next video में इसी चैप्टर करेंगे एक्सरसाइज सॉल्व, ताकि और चैप्टर को बना लेंगे मजबूत। तब तक के लिए Magnet Brains को लाइक, फॉलो, सब्सक्राइब करना नहीं भूलना, क्योंकि Magnet Brains देता है kindergarten to grade 12 free videos and free education. Thank you.